नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं सोहन सर्मा किचन किंग, मैं हूँ सोहन सर्मा और आज हम बनाएंगे सांबर वड़ा, तो चलिए शुरू करते हैं सांबर वड़ा बनाना, सांबर भी बनाएंगे और वड़ा भी बनाएंगे, बहुत ही टेस् बताईए आपने पहले क्यों नहीं बताई पहले पता होता तो मैं इतनी माधा पोड़ी नहीं करती इतनी आसानी से वड़े बन जाएंगे उस टिप्स से तो आप वीडियो को शुरूर से लेकर एंट तक जरूर देखिए पहली बाद चैनल देखरो चैनल को सब्सक्राइब कर देते हैं और ये वड़ा बनाने के लिए मैंने आदा कप मूंग की डाल ली है मूंग की डाल से ये है और आदा कप मैं उर्द की डाल ले रहा हूं दोनूं बराबर ले रहा हूं एक कप होगी दोनूं मिला के मूंग की डाल से ये जो वड़े है ना बिल्कुल भी तेल नही इस तरीके से पानी डाल के इने भीगो देता हूँ, दो घंटे के लिए वैसे आप 6 घंटे भी भीगो सकते हो, सुबह नास्ते में बनाना है तो आप रात को भीगो दीजिए, सुबह बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, तो दालों को मैंने अच्छी तरीके से भीगो दिय हैं, और अब हम सांबर को एक फ्रेशर कूकर के अंदर चड़ा देते हैं, सांबर की डाल को, ये जो डाल है सांबर वाली भीगोई वी, अरेर की, उसको मैंने फ्रेशर कूकर के अंदर डाल लिया है, बीना पानी के, और अब मैं इसके अंदर दो कप और आधा कप पानी डा कि यूकर के इसे जालेखन लगा कर दो हमें वृकर क दिया को पानी के और भीग जायेगे थे पांच-शेओंडरीय से भीगने दिते हैं जब तक हम सांबर की सबजों की तियारी कर लेते हैं यह मैं सामबर की सबजियों के लिए सबसे पहले लोकी लिए मैंने 250 ग्राम इसको मैंने चील लिए गीया भी कहते हैं दो प्याज लिए है और दो टमाटर लिए और एक हरी मीर्ची लिए और आप सबजिया अपनी पसंद से ले सकते हैं देखिए फ्रेशर कूकर के अंदर तीन-चार तेल डाल रहा हूं और ये मैंने तड़के के लिए चोथाई चमच दाना मेती आदा चमच उर्ध की दाल और दस कड़ी के पत्ते और दो साबुत लाल मेची दाना मेती सबसे पहले चोथाई चमच मैं डाल देता हूं तेल गरम हो गया है और उसके बाद उर्ध की दाल भी आधा चम्मच छोटी वाली मैं तेल के अंदर डाल देता हूँ, थोड़ा सा चलाते हैं इन्हें, क्योंकि इन्हें हलका ब्राउन करना है हमें, और अब मैं इसके अंदर आधा चम्मच राही डाल रहा हूँ, तड़के के लिए राही जैसी तर-तर आ जाती है, हमारे पास जो दो सूकी मीर्ची थी, लाल वाली, वो मैं डाल देता हूँ, थोड़ा सा लाल मीर्ची को चलाता हूँ, इसकी खुश्मु जो है बहुत अच्छी आती है, इस सामबर जेशी खुश्मु आती है इस तड़के से, और आप 10-15 मैंने कड़ी पत्ते डाल दिये, कड़ी पत्ते आप दूर से डाले, थोड़े साइड में रहिए, थर थर आते हैं, आदा चोट, एक चम माच मैंने बारी कट्यो हरी मेंशी डाल दी, और ये दो हमारे पास जो प्यास थे, उनको मैंने थोड़ा बड़े-बड़े फीसिस में काटके डाला है, ताकि सामबर के अंदर हमें आ लोकी डाल दी है इसके अंदर, और आधा चमच मैं नमक डाल रहा हूं, आप सुआद नुसार लीजिए, और देखिए लोकी को मैंने चोक और पीस में काटा है, छोटे-छोटे-चोक और पीस काटे, आप जैसे चाय काट सकते, आप सबजियां और भी इसके अंदर डाल सकत बीना पानी की हमें अच्छे सी मीडियम आज पर पकाना है, पिर से डकन लगा देते हैं, अभी लोकी को पकते हुए, तीन मिनट हो चुके है, लोकी पक चुकी है, देख लेते हैं, एक बार हम चेक करके गिया पकना जुरूरी होता है, और प्याज भी हमारे अच्छी तरीक से, इस तरीके से मिला देते हैं, और अब हमारे पास जो मसाले है, सांबर के लिए वो डाल देते हैं, जो था ही चोटी चमस लाल मिर्ची डाल रहा हूं, और ये मैं दो चोटी चमस सांबर मसाला डाल रहा हूं, आप जो भी सांबर मसाला यूज कर रहे हैं, जिस भी ब्रां अपने नचें इसकि अंडर डाल देते, दो बड़े चम्मत ये इमली डाल रहा हम है, आपको अगर खटाई कम लग तो इमली आप भाद में भी डाल सकते हैं, इता हो गया है, आपको अगर ख़टाई कम लगे तो आप भाद में यूज कर सकते, अपनी पसंद से खटाई ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं इसको अच्छे से मिला के और दो मिनट ढखकन लगा के हम इसे पकने देते ताकि टामाटर भी हमारे अच्छे से पक जाए दो मिनट पक जाने के बाद मैं इसे चेक कर रहा हूँ तो देखे टामाटर बिलकुल पक चुके हैं एकदम मसाले की बहुत अच्छी सांबर की कुश्वू आने लग गई है मसाला भी पक गया है इस तरीके से देखे अब हमारे पास जो बोईल हमने जो दाल बोईल की थी वो दाल हम इसके अंदर डाल देते हैं दाल बिलकुल पक चुके है तीन सीटी लेकर रखा था हमने दाल को दाल को हम इसके अंदर मिला देते हैं अब इस दाल को मिला के एक बार हम चेक कर लेते हैं दाल मुझे थोड़ी गाड़ी लग रही है वड़े के लिए थोड़ी पतली आप मोटी पतली आप अपने हैसाब से रख सकते हो, तो मैंने इसके अंदर एक कप पानी डाला है, और आप मैं इसके अउपर धक्कन लगा दूँगा, एक दो मिनिट इससे भी दो मिनिट तक धक्कन लगा के अच्छे से डाल को हम पका लेते हैं, तो बहुत ही सांदार सी, सिम-Pul सी रेशीपी है, देखें, दो मिनिट बाद डाल बिल्कुल वोईल ऑछुके है, आप अगर सबजियां इसके अंदर डालना चाहते हैं, तो आप और डाल सकते हैं, बेंगन डाल सकते हैं, बिंज डाल सकते हैं, गाज डाल सकते हैं, लेकिन हमें यह simple वाली ही दाल पसंद आती है, लेकिन होटल जैसा टेस्ट आता है, इसका बहुत ही सांदार टेस्ट आता है, हल्दी इसमें नहीं डालनी है, हल्दी डालोगे तो दाल का कलर पीला हो जाएगा, यह आपको पीला कलर इसलिए दीग रहे है, कि थोड़ा light का problem है, इसलिए नहीं तो दाल ज्यादा यह से पीली-पीली सी नहीं है, तो चलिए गेश को बंद कर देते हैं, दाल को हम हटा के रख देते हैं, और अब हम मेदू वड़ा की त्यारी करते हैं, सामबर वड़ा की, वड़ा की सोरी, दाल को बिल्कुल पानी हटा लिया था और पतली हो जाएगी तो वड़े बनाने में हमें आसानी नहीं रहेगी, हम यह जो वड़े का डू है, मिक्सी से निकाल के हम एक बोल के अंदर डाल लेते हैं, अब इसको आपको क्या करना है, एक चम्मस की मदद से इसे चार-पांच मिनट राउंड राउंड चलाते हुए फेट यह बिल्कुल दाल फिट चुक है, मैंने पांच मिनट तक फेटा है, आप रोक रोक के, हाथ दर्द करने लग जाएगा लगातार तो, लेकिन हाथ को रोक रोक के आप इस तरीके से फेटिए, अब मैं इसके अंदर आदा चमस नमक डाल रहा हूं, और एक चमस बारी कडियो यह बड़े बनाएंगे ना, तो बहुत ही टेस्टी भी बनते हैं, क्रिस्पी भी बनते हैं, और तेल बिल्कुल नहीं पीते, अब मैंने गेश को जला लिया है, हाई फ्लेम पे उस पे मैंने तेल चड़ाया है, 250 क्राम वड़े फ्राई करने के लिए, अब मैं आपको एक ट पकना नहीं चीए, पानी को जाड़ लेना है, और जो चम्मस है, हम जिससे डू लेंगे, उसको भी आपको बार-बार पानी से धोना है, अब देखे, पल्टे के उपर मैंने पानी लगा लिया है, और बिल्कुल भी पानी टपक नहीं रहा है, और मैंने एक चम्मस से इसके उपर, देखे, साइड में देखे, डू डाला है, जो गोवडे का डू है, उसको डाला है, और उसको मैंने अच्छे से हाथ में पानी लगा के अंगलियों के सेव दे दी है, और बीच में देखे, ऐसे छेद कर दिया है, अब हमें क्या करना है, हाथ हमारा गीला है, कडाई तेल के उपर हमें पलटना नहीं है, तेल से साइड में हमें इसे खुरपी को पलटके हाथ की अंगलियों पे ले लेना है, इस तरीके से, और फिर से आपको जो ये पलटा है, इसको आपको अच्छे से धो लेना है, और अच्छे से ग्रिस कर लेना है, फिर से चम्मच से आपक करके हाथ पे ले लेना है और तेल के अंदर डाल देना है देखे इस तरीके से बहुत ही सिंपल और आसान सी विदी है यह बहुत ही अच्छी ट्रीक है और गेश को आपको मीडिय मांच पर रखना है तेल और गरम नहीं होना चीए और ज्यादा गरम तेल नहीं होना चीए कि व अलवाई लोग क्या करते हैं इस तरीक है कि जो आध्य कक्चे होटलों में हो बहुत बड़े-बड़े बनाते हैं और आध्य कक्चे निकाल के रख लेजिए जब खाना होता है तभी बनाते हैं मैं चोटी-चोटी सुंदर करके और यह एकदम किर्श्पी कर लीजिए इस तरीके से आपको वड़े बनाने बहुत ही बढ़िया और सिंपल सी ट्रीक है यह और सामबर भी तयार है मैंने सारे वड़े बना लिए है बारा तेरा वड़े बने है एक कटोरी दाल के अंदर देखिए बड़े विल्कुल किर् थ्राई करके इन और क्रिष्पी कर सकते है ओर इस वड़े को सामबर के साथ खाये नार correl के चटनी के साथ कहिए ब्रेकफास्ट में बनाइ लंच में बनाइए चाहे डीनर में मैं म्में बनाईए नारुल के चटने की वीडियो का लिंक मैं डिसrudबिस्में देदूंगा वो वीडियो बना चुका हूं तो वीडियो पसंद रहा तो फ्लीज वीडियो को लाइक से जुरू करें बनाते रहे खाते रहे बताते रहे